ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰ ਬਿਕਰਮ ਸਿੰਘ ਮਜੀਠੀਆ ਤੇ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ Punjab ਦੀ ਸਿਆਸਤ 'ਚ ਵਾਰ ਪਲਟਵਾਰ ਦਾ ਦੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ Congress ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਨੂੰ ਨਸ਼ੇ ਖਿਲਾਫ ਵੱਡੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਇਸ ਕਾਰਵਾਈ ਨੂੰ Congress ਅਤੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਮਿਲਿਆ ਜੁਲਿਆ ਪਲਾਨ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਪ Punjab ਦੇ ਸਹਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਾਘਵ ਚੱਢਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕੇ ਸੀ ਕਿ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚੰਨੀ ਦੀ ਗੁਪਤ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਸ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਸੀ ਸਹਿਮਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਕਰਮ ਮਜੀਠੀਏ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦਾ ਪਲਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਹੋਰ ਕੀ ਕੁਝ ਕਿਹਾ ਰਾਘਵ ਚੱਢਾ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਸੁਣ ਲਵੋ।
आठ दिसंबर 2021 को आम आदमी पार्टी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर आप सबको ये इंफॉर्मेशन दी थी कि Punjab पुलिस के बहुत ही बड़े अधिकारी ने, एक सीनियर ऑफिसर ने हमें ये जानकारी दी थी कि चन्नी सरकार एक फिक्स्ड मैच के तहत इलेक्शंस को करीब आते देख एक बहुत ही कमजोर केस, एक कमजोर एफआईआर करके Shiromani Akali Dal के सीनियर लीडर बिक्रम सिंह मजीठिया को गिरफ्तार करेगी। हमने ये बात 8 दिसंबर 2021 को आपको बताई थी और ये भी बताया था कि सुखबीर सिंह बादल और Charanjit Singh Channi, इन दोनों के बीच देर रात एक फार्म हाउस पे मीटिंग हुई और रात के अंधेरे में यह फैसला लिया गया कि एक फिक्स्ड मैच के चलते, एक फिक्स्ड मैच के चलते बिक्रम मजीठिया को एक बहुत ही कमजोर केस में डालकर गिरफ्तार किया जाएगा ताकि अगले ही दिन उनकी इस मसले में बेल हो जाए। जो हाल राजा वड़िंग की बसों का हुआ, जिस दिन बसें जब्त हुई उसके अगले दिन कोर्ट ने सारी बसें छोड़ दी, वही हश्र एक फिक्स्ड मैच के तहत चन्नी साहब इस मामले में भी करने जा रहे हैं। मैं साफ तौर पे कहना चाहता हूं कि इलेक्शंस को करीब आते देख चन्नी सरकार एक इलेक्शन स्टंट कर रही है, ये कमजोर केस दर्ज करके।
Congress की सरकार 16 मार्च 2017 को बनी थी। 16 मार्च 2017 से लेकर आज तक नशे के मामले में इतनी सी भी कार्रवाई, इतनी सी भी जांच Congress की सरकार ने नहीं करी। ना नशा Punjab में कम हुआ, ना नशे का व्यापार कम हुआ और ना ही नशे के सौदागर बड़े-बड़े मगरमच्छ को Congress की सरकार ने पकड़ के जेल में डाला। अब चुनाव को करीब आते देख एक बहुत बड़ा धोखा, एक बहुत बड़ा झूठ Punjab के लोगों की आंखों में धूल झोंकने के लिए इलेक्शन स्टंट Channi सरकार कर रही है, ये एफआईआर दर्ज करके। अब Channi सरकार सिर्फ एक हफ्ते की सरकार रह गई है। आज से एक हफ्ते बाद चोन जाब्ता यानी कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, चोन जाब्ता लग जाएगी और Channi सरकार सरकार नहीं रहेगी, उनकी सारी सरकारी शक्तियां खत्म हो जाएंगी। फिर Punjab में इलेक्शन होगा और एक नई सरकार आएगी। ये सब जानते हैं कि अब Channi सरकार एक हफ्ते की बची। पांच साल Congress की सरकार ने नशे के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करी। पांच साल Congress सरकार ने नशे के व्यापार को Punjab में नहीं रोका। पांच साल Congress की सरकार ने नशे के सौदागरों को नहीं पकड़ा। पांच साल Congress की सरकार ने नशे के व्यापार की कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करी। लेकिन चुनाव से पांच दिन पहले चोण जाब्ता मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगने से पांच दिन पहले ये एफआईआर कर कर इलेक्शन स्टंट करना चाहती है Channi सरकार और Congress पार्टी। मैं साफ तौर पे Punjab की आवाम को यह कहना चाहता हूं कि Congress के इस झूठ, फरेब और धोखे में मत फंसिएगा। Congress रल मिलकर Shiromani Akali Dal के साथ, पूरी पॉलिटिकल पेट्रनेज के साथ पूरे Punjab में नशे का व्यापार करती है। इनकी पचहत्तर पच्चीस की पार्टनरशिप चलती है और बिना पॉलिटिकल पेट्रनेज के, बिना सरकार के हाथ के आशीर्वाद के नशे का इतना बड़ा व्यापार नहीं चलता। आज Punjab में हर गली मोहल्ले नुक्कड़ पे नशा बिकता है। यह इसलिए बिकता है क्योंकि Congress पार्टी की सरकार ड्रग माफिया के साथ रल के, मिल के Punjab के लोगों की नसों में नशा उतारती है। पचहत्तर पच्चीस की पार्टनरशिप चलती है, पचहत्तर परसेंट सरकार का, पच्चीस परसेंट माफिया का, और यह सारा पैसा नेताओं की जेब में जाता है। अगर Congress पार्टी असल में नशे के सौदागरों के खिलाफ, ड्रग लॉर्ड्स के खिलाफ कोई बड़ा एक्शन लेना चाहती तो क्या पांच साल कम समय होता है? क्या दो सोलह मार्च 2017 से लेकर आज तक एक्शन नहीं लेना चाहिए था? सिर्फ चुनाव से एक हफ्ता पहले, चोण जाब्ता लगने से एक हफ्ता पहले, सरकार समाप्त होने से, खत्म होने से एक हफ्ता पहले एक बहुत ही कमजोर एफआईआर करके दिखावा करना चाहती है चन्नी सरकार। हम इस दिखावे में नहीं फंसेंगे। चन्नी सरकार के स्टंटमैन Charanjit Singh Channi के इलेक्शन स्टंट में हम नहीं पड़ेंगे। ये चन्नी सरकार का एक इलेक्शन स्टंट है, स्टंटमैन का एक स्टंट है। और हमने आपको 8 दिसंबर 2021 को बता दिया था कि चन्नी सरकार एक ऐसे ही झूठ मूठ का कमजोर केस बनाकर बिक्रम सिंह मजीठिया को पकड़ के जेल में डालेगी और अगले ही दिन इतना कमजोर केस होगा कि अगले ही दिन उन्हें कोर्ट से बेल मिल जाएगी। ये एक फिक्स्ड मैच है Shiromani Akali Dal और Congress पार्टी के बीच में, और इस मैच फिक्सिंग के तहत ये सारे काम किए जा रहे हैं। और मैं एक चीज और आपको बता दूं कि अगर Punjab में Congress पार्टी नशा खत्म करना चाहती, जो उन्होंने वादा किया था, श्री गुटखा साहब की सौं खा के कैप्टन साहब ने कहा था, Congress पार्टी के सभी आगुओं ने कहा था कि हमारी सरकार बनने के चार हफ्तों के अंदर हम पूरे Punjab से नशा खत्म कर देंगे। चार हफ्ते छोड़िए, चार साल में Congress पार्टी वो नशा नहीं खत्म कर पाई। इनफैक्ट वो नशे का व्यापार Congress की सरकार में बढ़ा है।
और जितना नशा अकालियों के समय बिकता था उससे ज्यादा नशा आज Congress पार्टी की सरकार में बिक रहा है। मैं Congress पार्टी के स्टंटमैन Charanjit Singh Channi साहब को कहना चाहता हूं, ये इलेक्शन स्टंट बंद करिए स्टंटमैन साहब। हमें असल एक्शन चाहिए, दिखावा नहीं चाहिए, कमजोर एफआईआर नहीं चाहिए, हमें नशे के खिलाफ एक्शन चाहिए। पूरे Punjab में जगह-जगह नशा बिक-, बिकता है और इसलिए बिकता है क्योंकि चन्नी सरकार, Congress सरकार रल मिल के नशा बिकवाती है पूरे Punjab में। और मैं आपको एक और एग्जाम्पल देना चाहता हूं। अगर आप वो इस एफआईआर जो बिक्रम सिंह मजीठिया के खिलाफ दर्ज करी है उसे उठाकर पढ़ें तो उसके अंदर ऑफेंस पीरियड यानी कि गु-, गुनाह, जो कथा तथित गुनाह है, अलेज्ड ऑफेंस है, वो 2004 से 2014 के बीच में किया गया, ये एफआईआर कहती है। अगर 2004 से 2014 के बीच कोई गुनाह किया गया तो 2007 से 2012 भी Congress की सरकार थी, वो गुनाह को रोक सकती थी, गुनहगारों को सलाखों के पीछे डाल सकती थी। 2017 से 2022 तक भी Congress की सरकार है, 2017 में एक्शन ले सकती थी, 2018 में एक्शन ले सकती थी, 2019 में एक्शन ले सकती थी, 2020 में एक्शन ले सकती थी। अब चुनाव इलेक्शन आने वाला है, चोण जाब्ता लगने वाली है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगने से 5 दिन 7 दिन पहले एक्शन लेकर एक झूठ मूठ की कमजोर एफआईआर दर्ज करके आप लोगों को यह दिखावा दिखाकर ठग नहीं सकते, लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते। ये हम चन्नी सरकार को सीधे तौर पे कहना चाहते हैं। और आखिर में मैं ये कहना चाहता हूं कि ये सरकार और चन्नी साहब जो 2 बार अपना एजी बदल चुके हैं, 3 बार अपना डीजीपी बदल चुके हैं, कई बार ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के सुप्रीमो को बदल चुके हैं। मैं पूछना चाहता हूं चन्नी साहब से कि आप सरकार चला रहे हैं कि सर्कस चला रहे हैं? ऐसे सरकार चलती है कि ऐसे सर्कस चलता है? केवल सिर्फ इलेक्शंस के मद्देनजर, सिर्फ और सिर्फ इलेक्शंस के मद्देनजर एक स्टंट करने की कोशिश Congress पार्टी की सरकार ने करी है। हम स्टंटमैन चन्नी साहब को कहना चाहते हैं, असल एक्शन करके दिखाइए, Punjab में नशे के व्यापार को रोक के दिखाइए, Punjab में नशे के व्यापार को कम से कम कम करके दिखाइए, घटा के दिखाइए, लेकिन एक्शन लीजिए, कैमरे के सामने स्टंट मत कीजिए। Punjab की जनता इस बार आपके ये सारे स्टंट, आपके सारे धोखे, आपके सारे दिखावे जान चुकी है, उसकी असलियत जान चुकी है। और इस बार Punjab की आवाम आपकी इस मैच फिक्सिंग में, इस फिक्स्ड मैच में फंसने वाली नहीं है चन्नी सरकार। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं। इस सिलसिले में कोई सवाल हो तो आप पूछो।
इस पूरे मसले आपकी नजर में Punjab में नशे के लिए कौन सी political पार्टी जिम्मेदार है?
Congress पार्टी और Shiromani Akali Dal, ये दोनों पार्टियां रल के मिल के बिजनेस पार्टनर्स की तरह, बिजनेस पार्टनर्स की तरह पूरे Punjab में इस नशे के व्यापार को चलाती हैं।
नहीं तो फिर आपके सुप्रीमो
ये अलग-अलग नहीं है, ये साथ ही हैं।
नहीं नहीं चड्ढा साहब आप
इनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बदल जाता है।
नहीं चड्ढा साहब
जो सरकार में होता है उसे ज्यादा प्रॉफिट शेयरिंग मिलता है, जो सरकार के बाहर होता है उसे कम प्रॉफिट शेयरिंग मिलता है। केवल प्रॉफिट शेयरिंग के रेशियो बदलते हैं। ये दोनों मिलकर रल के पूरे Punjab में इस नशे के व्यापार को चलाते हैं।
नहीं नहीं चड्ढा साहब आपके सुप्रीमो ने माफी क्यों मांगी? आप बैकफुट पर क्यों आए इस लड़ाई में?
मेरे को, मेरे को,
नशे के खिलाफ जो लड़ाई है उसमें बैकफुट पर क्यों आए, क्यों माफी मांगी?
मुझे, मुझे मालूम था कि आप ये सवाल मुझसे करेंगे। मैं आपको बता देता हूं, एक मुख्यमंत्री के ऊपर 50 डेफेमेशन के केस डाल दो और पूरे हिंदुस्तान में उसे दिल्ली से निकालकर पूरे हिंदुस्तान में घुमा घुमाकर उसकी कोर्ट में पेशियां कराओ, ताकि वो शख्स ना अपनी पार्टी चला सके ना अपनी सरकार चला सके।
नहीं आपकी पार्टी में केजरीवाल के अलावा तो कोई है ही नहीं नशे के खिलाफ मुहिम चलाने के लिए Punjab में।
इन हथकंडों में, इन हथकंडों में हम फंसने वाले नहीं हैं, ये मैं साफ तौर पे आपको कहना चाहता हूं। इन हथकंडों में आम आदमी पार्टी फंसने वाली नहीं है।
नहीं आप
डेफेमेशन केस समाप्त करना किसी भी कानूनी तौर पे किसी भी मसले में एक्विटल नहीं होता है। वो तो कोर्ट तय करेगा, वो हम कौन है तय करने वाले।
वो बात वो बात आपकी ठीक है, लेकिन Punjab में नशे के खिलाफ इतनी बड़ी मोर्चा खोलने के लिए, लड़ाई लड़ने के लिए केजरीवाल के अलावा कोई पार्टी में आपका Punjab में कोई लीडर ही नहीं है और आप कहते हैं कि हम अगली सरकार
मैं एक, आपने अच्छी चीज, मैं एक चीज भूल गया था बोलनी, जो अभी भाई साहब ने मुझे याद कराई। मैं स्पष्ट तौर पे यह बात आपको कहना चाहता हूं, सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी एक लौती ऐसी पार्टी है जो Punjab से इस नशे की समस्या को दूर कर सकती है। आम आदमी पार्टी इकलौती ऐसी पार्टी है, अरविंद केजरीवाल जी की पार्टी इकलौती ऐसी पार्टी है जो नशे के खिलाफ एक्शन भी ले, लेगी, सही मायने में एक्शन लेगी, केवल दिखावे का एक्शन नहीं लेगी और Punjab को नशे से मुक्ति दिलाएगी। सिर्फ एक पार्टी कर सकती है, उस पार्टी का नाम है आम आदमी पार्टी। एक नेता कर सकता है, उस नेता का नाम है अरविंद केजरीवाल।
ਰਾਘਵ ਜੀ, ਹੁਣ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਟੀਮ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ। ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਿੱਟ ਤੋਂ? ਸਿੱਟ ਬਣਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਡਰੱਗ ਕੇਸ ਦਾ।
देखिए, एसटीएफ बनी थी जब कैप्टन साहब की सरकार आई थी, सिट बनी है अब क्योंकि इलेक्शन पास आ रहा है, ना सिट कुछ करती है ना एसटीएफ कुछ करती है। एक्शन तो सरकार ने लेना होता है, एक्शन कमेटियां नहीं लेती, टास्क फोर्स नहीं लेता, हाई कोर्ट नहीं लेता। असल में तो एक्शन एडमिनिस्ट्रेशन लेती है। अगर एडमिनिस्ट्रेशन ही कॉम्प्रोमाइज्ड हो तो क्या एक्शन होगा? आज हम देख रहे हैं पांच साल, 16 मार्च 2017 को Congress की सरकार बनी थी, पांच साल होने को आए हैं, कोई एक्शन नहीं लिया। ਚੋਣ जाब्ता लगने से पहले, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगने से सात दिन पहले ये लोग एक्शन लेकर कहना चाहते हैं नशे के खिलाफ हमने कार्रवाई करी। आप Punjab की आवाम को बेवकूफ समझते हो? आप समझते हो Punjab की आवाम को ये दिखावा दिखाकर ठगा जा सकता है? आप गलत सोचते हो, ये मैं आपको कहना चाहता
चड्ढा जी, आपकी पार्टी का क्या रोड मैप है ड्रग्स के खिलाफ Punjab में?
हूं। वो हम आपको, मैं आपको साफ तौर पे एक सेंटेंस में अपना रोड मैप बता देता हूं। सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी Punjab को नशे से मुक्ति दिला सकती है और इन नशे के मगरमच्छ, जो जो सौदागर है, जो जो इस ड्रग ट्रेड में ड्रग लॉर्ड्स हैं, उन सब के खिलाफ एक्शन ले सकती है, क्योंकि ये करने के लिए साफ नीयत चाहिए, ये करने के लिए पॉलिटिकल विल चाहिए, जो सिर्फ आम आदमी पार्टी में। हम लोग सेटिंग वाली पार्टी नहीं है, हम इनकी तरह पचहत्तर पच्चीस नहीं करते हैं, हम लोगों की आवाज सुनते हैं, लोगों के कहनों पे काम करते हैं और हम केवल और केवल आम आदमी पार्टी ही नशे के खिलाफ एक्शन ले सकती है।
ਮਜੀਠੀਆ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜੋ ਕੇਸ ਦਰਜ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਗਲਤ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ?
मैं तो कह रहा हूं इलेक्शंस के मद्देनजर किया। ये सारे केसेस, सारी जांच, सारी इन्वेस्टिगेशन, सारा ट्रायल पांच साल पहले क्यों नहीं किया? इलेक्शन से पहले, और कमजोर केस करके कि अगले दिन बेल मिल जाए। राजा वड़िंग के केस में क्या हुआ? ट्रांसपोर्ट मंत्री ने बसें पकड़ के उन बसों को जब्त कर लिया। अगले दिन हाईकोर्ट ने डांटा, लताड़ा और सारी बसें छोड़ दी। तो क्या यह दिखावा नहीं था? क्या मंत्री को नहीं पता कि मैं ऐसे ही सिर्फ दिखावे के लिए ये बसें जब्त कर रहा हूं? ये दिखावा चल रहा है। अब मैं Punjab की आवाम को आगाह करना चाहता हूं कि हमें इस दिखावे में नहीं फंसना है। अगर Punjab को नशे से मुक्ति दिलाना चाहते हो, Punjab के नशे पीड़ित लोगों की रिहैबिलिटेशन, Punjab से नशे का खात्मा और ड्रग लॉर्ड्स के खिलाफ एक्शन, ये तीन सूत्री एजेंडा अगर कोई पार्टी कर सकती है तो सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी, सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल कर सकती है।